और रुख करेंगे अगली खबर का। आपको बता दें कि लक्सर में पुलिस के द्वारा लगातार मादक पदार्थों की तस्करी और बिक्री की रोकथाम के लिए अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में लक्सर पुलिस क्षेत्राधिकारी के द्वारा गठित की गई टीमें और साथ ही टीमों ने यहां पर कार्रवाई करते हुए एक युवक को स्मैक के साथ गिरफ्तार कर लिया है। वहीं लक्सर कोतवाली प्रदीप चौहान ने बताया है कि मुखबिर के द्वारा सूचना मिली थी और वहीं आपको बता दें कुआं खेड़ा के पास एक युवक अवैध रूप से स्मैक की तस्करी कर रहा था। वहीं उन्होंने बताया है कि सूचना पर कार्रवाई करते हुए पुलिस टीम ने एक युवक को यहां पर 40 ग्राम स्मैक के साथ गिरफ्तार कर लिया है। वहीं बरामद हुई स्मैक की कीमत लगभग 1 लाख रुपए के करीब बताई जा रही है। तो यहां पर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने एक स्मैक तस्कर को गिरफ्तार किया है और साथ ही आपको बता दें कि इस स्मैक की कीमत यहां 1 लाख से अधिक बताई जा रही है। लगातार पुलिस अभियान चला रही है स्मैक और मादक पदार्थों के को लेकर। और वहीं पर आपको बता दें पुलिस ने एक बड़ी सफलता हासिल की है। पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है जिसके पास से स्मैक बरामद हुई है। साथ ही आपको बता दें कि इस स्मैक की कीमत 1 लाख रुपए से अधिक बताई जा रही है। आपको बता दें कि पुलिस लगातार अभियान चला रही है। इसी के दौरान आपको बता दें कि पुलिस को मुखबिर की सूचना मिली थी कि पास में ही एक युवक स्मैक की तस्करी कर रहा है, जिसके बाद पुलिस ने इस आरोपी को धर दबोचा है। साथ ही आपको बता दें कि इस आरोपी के पास से स्मैक बरामद की गई है। और खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अरुण कुमार जुड़ गए हैं। अरुण, एक आरोपी को स्मैक के साथ पकड़ा गया है, क्या कुछ पूरा मामला है?
जी बिल्कुल सत्यम, आपको बता दूं, पुलिस को मुखबिर द्वारा सूचना मिली थी कि कुआखेड़ा गांव के आसपास एक युवक अवैध स्मैक की तस्करी कर रहा है, जिस पर तुरंत अधिकारियों द्वारा टीम गठित की गई और टीम ने जो है छापेमारी के दौरान एक युवक को अवैध स्मैक के साथ धर दबोचा और उसके पास से करीब 40 ग्राम स्मैक और जिसकी बाजारी कीमत जो है 1 लाख से अधिक बताई जा रही है, बरामद की है।
जी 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 जी।
जी
अरुण, जो ये युवक पकड़ा गया है, इससे पूछताछ में क्या कुछ निकलकर सामने आया है?
जी, इससे पूछताछ में यही निकलकर सामने आया है कि ये जो है इसको बेचने का काम करता था और यह जो है कनखल थाना क्षेत्र जिला हरिद्वार का रहने वाला है।
जी जी जी।
जी
क्या लगता है अरुण, लगातार ऐसे अपराध बढ़ते जा रहे हैं, लगातार पुलिस अभियान भी चला रही है, लेकिन फिर भी इनके जहन में डर नहीं है पुलिस का?
जी सत्यम, बिल्कुल बता दूं, कहीं ना कहीं जो है रोज ही ऐसे मादक पदार्थों को जो इनका मतलब व्यापार कर रहे हैं वो पुलिस कहीं ना कहीं उनको रोज पकड़े भी जा रहे हैं पुलिस के द्वारा।
जी
और पुलिस जो है लगातार चेकिंग अभियान भी चला रही है और पुलिस जो है काफी सतर्क है, नशे के खिलाफ जो है कार्रवाई बराबर की जा रही है।
जी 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 अरुण, जो ये युवक पकड़ा गया है, आरोपी जो पकड़ा गया है स्मैक के साथ, इसके पास से और क्या कुछ बरामद हुआ है और ये युवक कहाँ का बताया जा रहा है?
जी सत्यम, बिल्कुल आपको बता दूं, इसके पास से अवैध स्मैक और ये जो है अवैध स्मैक बरामद हुई है और ये जो है कनखल थाना, हरिद्वार जिले में कनखल थाना क्षेत्र का निवासी बताया जा रहा है।
जी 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 तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका अरुण। तो आपको बता दें कि पुलिस ने इस आरोपी को धर दबोचा है। साथ ही आपको बता दें कि इसके पास से भारी मात्रा में स्मैक बरामद हुई है, जिसकी कीमत 1 लाख रुपए के करीब बताई जा रही है।